हेलो फ्रेंड्स चलो खतम करते हैं यार इस सजेक्ट को लास्ट लेक्षर में हो नहीं पाया था अब नाइन पीस देखते हैं मार्केटिंग का यह चाहे मार्केटिंग हो या कहीं का भी हो सब सब पहला तो क्या होता है प्लैनिंग और प्लैनिंग में हम क्या करते हैं continuous research करते हैं और multiple decision लेते हैं कि हम कैसे product को develop करेंगे क्या उसकी pricing रहेगी कैसे promote करेंगे कौन से partner रहने वाले हैं कौन से distributed channels होंगे जो हमारे product को आगे पहुचाएंगे ठीक है फिर है product and service उसके बाद आपको product decide करना होता है कि उस product या services की हम branding कैसे करेंगे क्या design होगा कैसे packaging होंगे कौन से size होंगे इस कैसी services देंगे warranty service क्या होगी return policy क्या होगे maintenance policies कैसे रहने वाली है पी तरी price यहाँ पे हम price decide करते हैं कि अगर price में कोई discount देना है quality discount credit discount quantity discount sales या फिर payment period के बेस पे कोई जैदा wholesale मिले जाए उसको discount दे देंगे quantity discount दे देंगे है न कोई अगर जल्दी cash में पैसा कर दे उसको credit discount भी दे सकते हैं फिर place और distribution कि कैसे हम अपने goods को physical location तक पहुचा पाएंगे कौन से distribution channels को use करेंगे कौन से location पे हमारा inventory manage होगा कौन से transportation से हम करेंगे तो यह affiliation place और distribution में आता है फिर promotion करना है जैसे public relation हम एक दूसरे को बता रहें advertise करा रहें white papers मतलब परे बारें बतातना website पे या फिर adwords press release कर रहें sponsor event कर रहें training event कर रहें sales promotion कर रहें या personal selling भी कर रहें तो यह सब promotion करके अपने product या service को पहुचाना फिर partners partners में कि हम किस partnership में जा रहे हैं कि हमारे partner कैसे हमारे customer base को बढ़ाने में help करेगा किसी marketing agency से contact कर लिया कि भाई तुम कैसे हमारे customer खुश किला होगे ताकि हमारी cost थोड़ी सी कम हो तो partners अब आप देखना कोई भी movie release होती तो नीचे business partners होते हैं या फिर digital rights partners होते हैं वो partners के हैं अलग-अलग-अलग-अलग companies होती हैं जो तो हम अपनी services या product पेच पाएंगे ये तो people और उसके बाद इसमें ये भी आ जाता है कि हमारे खुद के जो employee होने वाले हैं उनको भी तो people और target में आते हैं वो भी तो people ही हैं तो उनको कैसे recruitment करें उनकी training कैसे होगी उनको कैसे social interaction कराएंगे ठीक है कैसे अगर complaints आए service failure है त solution दे पाएं फिर presentation सारा खेल presentation का है कि आप अपनी चीजों को present कैसे करते हैं आपका dressing sense आपका gesture आपका posture आप कैसे बात करते हैं किस तरीके से behave करते हैं क्या attitude है वो सब presentation में आ जाता है तो यह यहाँ भी है कि product को हम कैसे present करें अपनी customer को या तो customer wholesaler के पार जाएगा retailer के पार ज पैसन मतलब passionate होना चाहिए तब ही आप किसी चीज़ को promote कर पाओगे पार मतलब मार्केटिंग के जो बंदे होते हैं वो बहुत ही जैदा enthusiastic होते हैं energetic होते हैं तो passion में क्या होता over mastering feeling emotions in the planning develop करना emotionally काम करना promote करना किसी चीज़ को तो passion जब रहोगे passionate होगे किसी चीज़ को लेकर तो आप कर पाओ जैसे कि teaching मेरा पैसन है बहुत कुछ करते हुए भी मैं इसके लिए time निकाल लेता हूं तो आपको passionate होना बहुत जरूर ही है now the next one is seven seas the seven seas compass model of marketing mix the seven seas you इसका है सके जए केमपास मोडल ओप मार्केटिंग मिक्स तो मार्केटिंग मिक्स के जो सेवेन सी जे वो देखते हैं अग्ञें तहीं सेवेन सी इसका हूं से और यहां पहला है corporation, corporation में क्या आ जाते हैं, competitor भी आ जाते हैं, आपकी company organization आ जाते हैं और आपका shareholders आ जाते हैं तो पहला corporation, तो हमें तीनों का ही ध्यान डखने हैं, फिर है commodity, commodity में जो goods और services हैं C based on co-marketing concept, फिर multiple company work together, जहां पर बहुत सारी company एक साथ काम करती है, promote करती है, branded product को Co-branded product को, अलग-अलग तरीके से, फिर है cost, यह total cost को बताता है कि भई, इस product को बनाने में total cost कितना है, लगाया या फिर service को करने में total cost कितनी है फिर channel, it transfer a product service from production point to communication point, मतलब production से communication तक पहुँचाने में, मतलब business owner, customer तक पहुँचाने में, जो आप transportation यूज करोगे, वो channel कहलाता है फिर है communication, seller और buyer एक दूसरे से कैसे बात कर पाएंगे, two way communication होना चाहिए, अगर company ने कुछ बेचा है, तो सामनी लेने वाला भी अपना feedback दे पाए जैसे कि YouTube है, इसमें मैं अगर कुछ पढ़ा रहा हूँ, कुछ समझा रहा हूँ और किसी को नहीं समझ में आएगा तो अपना feedback दे सकता है, किसी को समझ में आ रहा है, तो भी भी दे सकता है तो वो two-way communication है, now consumer, अगर कोई negative feedback है, तो मेरे लिए improvement वाली बात है, कि हाँ मुझे improve करना है, आने वाले lectures में, और अगर अच्छा है, तो बहुत अच्छी के recognition मिल रही है, now consumer, it follows cardinal directions, nsew means need, security, education and wants, consumer क्या देखता है, जरुरत, security मतलब अच्छा हो, secure हो चीजे, education and wants, तो consumer को य है, circumstances, circumstances में कुछ ऐसे जो uncontrollable environmental factors होते हैं, और जिसमें external factors भी आ सकते हैं, मतलब ये, कि कुछ चीजे ऐसी होती हैं, जो unexpected, वो unexpected था, तो uncontrollable चीजे भी आगर आ गई, तो कैसे manage करेंगे, तो वो circumstances में, तो 7P और 7C देख लिया हमने, अब है, relationship management, now relationship management to associate है, किस से highly influential business management strategy and a powerful solution of business management strategy with relevant impact the area of entrepreneurship, relationship manage करना कैसे है, सब को आता है, relationship manage करना, लेकिन हम अच्छे से नहीं कर पाते हैं, ठीक हैं, बट business में आपको अच्छा से ही करना पड़ेगा, तभी आप अपने customer से relation मना पाएंगे, अपनी business और अपने goods और service को अच्छे से promote कर पाएंगे, त तो strong link है relationship management का entrepreneurship से, बट आपको अपना relationship management पे बहुत धियां देना पड़ते हैं, वेंडर के साथ relation क्या है, ट्रांस्पोर्टर के साथ क्या, अपने customers के साथ कैसा, पॉलाइट रहते हो क्या, आप positive हो क्या, तो growing use of relationship management in companies, companies में बहुत ही अच्छे से इन सब चीज़ों पे धिया आन दिया जा रहा है, जैसे कि social technology चेंज होती जा रही है, आप अगर कुछ गलत तरीके से करोगों, तुरंट social media में आपके बारे में बोल सकता है, आपके product के बारे में लिखा जा सकता है, over the year relationship management बहुत जरूरी बन गई है, क्योंकि बहुत ही benefit हो रहे हैं, entrepreneurs को कि customer interact कर पा रह है, अपनी, automatic material task है, customer information organization, customer की information मिल रहे है, customer की needs के बारे में पता चल रहा है, तो यह सब है, अब relationship management के benefits देख लेते हैं, entrepreneurs can improve their customer retention level, customer retention level मतलब क्या होता है, कि मेरे चैनल के जैसे कुछ subscriber बना, तो वो long term तक कैसे subscriber रहे है, retain कैसे करूँगा मैं उसको, उसको quality teaching देख, या quality content एक ऐसे ही, कोई product है, तो उसको एक बार कोई product लेके गया, तो बार बार उसी का product ले, वो कैसे होगा, तो पहला है better customer service, या customer service अच्छे से अच्छा दो, आप एक customer हो, आपको अगर service कोई कुछ खड़ीद रहे हो, और आपको बहुत ही अच्छे से service कोई बंदा दे रहा है, तो आप बार बार वहीं जाओगे, फिर brand भी नहीं देखो गया, data analytics, customer relationship management में data analytics का बहुत ही important factor रहता है, कि वो data से पता लगता है कि opportunity कहां है, कहां अपना product बेज सके, plan कर सकते है future को, data analytics, now managing prospective leads, leads मतलब यह होता है कि किसी ने आपको बता दिया कि और वहाँ पे न तुमारे जैसे service की जड़त है, तुम वहाँ service दे सक, उसने lead दिया आपको, लेकिन आप तो खुद जाओगे और अपने client में, तो अगर relationship अच्छे रहेंगे, तो आपको leads मिल सकते हैं, कोई referral आपको दे सकता है, improved marketing, marketing अच्छा हो जाता है, personal approach, personally आप किसी लोगों से मिल सकते हैं, personally लोगों को बता सकते हैं, product के बारे में, services के बारे में, customer से उनकी जरुत के बारे में, पता लगा सकते हो, फिर increase sales, और customer relationship management की वज़े से क्या होता है, sales बढ़ जाता है, क्योंकि जो sales का process हो, वो automate हो जाता है, बार बार कोई बंदा आएगा, बार बार अपने जरुते देगा, तो sales data आपको मिलता रहेगा, और आपको step by step sales बढ़ती चली जाएगी, और sales का process पता चल जाएगा, हाँ, इतने महिने में, इस महिने में, इतनी तो sales होनी ही होनी है, now, stages क्या है, relationship management के stages, पहला है awareness, awareness मतलब जानकारी तो किसी को जगाओ, और जगाओ के कैसे, advertisement से, word of mouth से, अपने, खुद से explain कर करके, interest तो जगाओ, नए customer का अपने उसमें, और social media और other चीज़े हैं, जैसे मैं अपने YouTube channel के बारे में, Instagram पर भी बता सकता हूँ, या Instagram का YouTube पर link दे सकता हूँ, जैसा कि मैंने अपना link share किया Instagram का, तो वहाँ पर लोग मुझे follow कर सकते हैं, ठीक है, now, acquisition, acquisition मतलब किसी चीज़ को ले लेना, प्राप्त कर लेना, तो इस stage में क्या है कि prospect को, मतलब, कोई client आपका बनने वाला था पहले, आपने उसे convert कर दिया, prospect को किस क्या बना दिया, आपने customer बना दिया, convert कर दिया, prospect customer को actual customer में convert करा दिया, कोई लोग, कई बंदे मेरी वीडियो देखनें, कई subscribe नहीं करते हैं, अगर वो subscribe कर लेते हैं, तो वो viewers of subscribers बन गए हैं, ऐसे ही consumers के लिए, तो acquisition इसे बो experience देते हो, खरीदने से पहले उसको इतना सब कुछ अच्छे से explain करते हो, वो खुश हो जाता है, ठेक है, और फिर जो lead है, वो trust में convert होता है, trust जो है, वो आपका customer बन जाता है, एक बार customer बन गया कोई, तो उसको बना कि उसका strong relationship कैसे रहे, customer को कैसे satisfied करे, उनकी proper query को कैसे जेते, तभी तो वो retain रह पाएंगे, time-time को discount, bonus और rewards कैसे देंगे, तो retain करना बहुत ज़रूरी है, फिर है, एड़ो केसी, एड़ो केसी में recommend the brand by satisfied customer, मतलब अब आपकी जो satisfied customer है, वो आपके brand को recommend करेंगे, दूसरे को, कि बही, या तो आप मेरे जैसे मेरे channel के वारे हम किसी औ को बताते हैं, उन्होंने सही से explain किया है, वो cover करा रहा है, इन syllabus इस टाइब से, तो आप advocacy का part कर रहे है, यह सब customer relationship management में आ जाता है, तो कौन सा part है, इसमें, main तो यही था, यह देख लेते हैं, यह क्या है, यह point based नहीं है, तो इसको आप छोड़ सकते हो, यहाँ से आते हैं, now, let's now talk about relationship management key elements and how to create enduring relationship with client, relationship management के key elements क्या है, पहला make sense, make sense भई, आप जो customer को पुले तरीके से बता पा रहे हो, क्या आप बेचने की कोशिश कर रहे हो, क्यों बेचने की कोशिश कर रहे हो, वो आप अपने brand के बारे में उनको बताना, messages बताना clearly उसको, crystal clear होना चाहिए, sense बने उस चीज़ का जो आप बात कर रहे हो, तो unnecessary की चीज़े नहीं होनी चाहिए, तब जाके आप, आपकी जो team employee है, वो relationship में help कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, तो make sense, मतलब ऐसे चीज़े मत बोलो, ऐसे चीज़े मत करें, उसका कोई sense ही नहीं हो, तो relationship management में sensible चीज़े होती हैं, be dependable, most crucial elementary relationship management में कि आप, people आप पर depend कैसे रहे, why would people want to repurchase from a brand if they are inconsistent, अगर लोग एक ही बार लेके चले गें, दुबर आने का नाम ने रहे, इसका मतलब कुछ तो गरबड़ी है, तो लोगों को आप depend कैसे बनाओगे, अपने उसके उपर, अब जैसे कुछ बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं, कि सर, हम तो depend होगे, आपके वीडियो, उस पर आप वीडियो नहीं राल रहे, class ही नहीं पूरी करा रहे, गुस्षा होगे सारे बच्चे, तो dependable, या तो उनको मेरी classes अच्छी लग, या मिरे explain करना के तरीका अच्छा लग गया, तो ये इस पार्ट में आता है, तो आप भी अपने product और service में तो यही चाहेंगे न, कि लोगों की dependency मेरे उपर बढ़े, है न, तभी तो वो आपके product को बार-बार खरी देगा, now good communication, relationship cannot simply be establishment than abundance, या एक बार बन गया, इसका मतलब यह नहीं कि आप बन गया तो बना ही रहेगा, या एक बार बन के खतम कर देगा, नहीं, आपको बहुत ही अच्छे से चीजों को बताना पड़े, flourish मतलब उसको बढ़ाना है relationship को, ताकि आपकी business की survival या development आगे बढ़े, यह relation बनाना, personal relation बना सकते हो, personally मतलब किसी customer को अपने birthday पे विश कर दिया, किसी personally किसी की help कर दी, professionally कर सकते हो, invest अपना time, energy और effort देना पड़ेगा, तब जाके आप एक अच्छा communicate कर पाओगे अपनी चीजों के बारे में, be upbeat, जो आपके आसपास जो रहना चाहते हैं, वो देखो, who is toxic and negative, अगर वो toxic हैं, खराब लोग हैं, गुस्सा करना और negative लोग हैं, तो बहुत मुश्किल है, आपके लिए काम करना, इसलिए situation कितनी ज़्यादा हो, आपको positive attitude रखना है अपने लिए, और others के लिए, तब जाके ही आप life में एक लंबी relationship या फिर एक लंबी दोस्ती कर पाऊँगे किसी के साथ, फिर है acquire interpersonal abilities, interpersonal abilities यही होती है कि आप अपनी बातों से किसी को influence कर पाऊ, आप किसी को भरोसा दिला पाऊ कि भाई, आपको जो मैं चीज़े दे रहा हूँ, बिलकुल trust कीजिए, बिलकुल सही है, तो यह interpersonal skill इसमें आ जाता है, अगर कोई बंदा बोल नहीं पा रहा है, चीज़े को explain नहीं कर पा रहा है, तो उसकी interpersonal skill बेकार है, तो वो influence कैसे करेगा पीपल को, कैसे अपने बारे में बताएगा, कैसे वो बना पाएगा एक joyful relationship, strong relationship, एक अच्छा relationship, वो तो जिसकी interpersonal skill ability, मतलब बात करने का तरीका, सोचने का तरीका, positive attitude नहीं है, फेशल expression ठीक नहीं है, तो यह eye contact maintain नहीं कर पाते कुम, confidence नहीं रख पाते तो उनके लिए life में बहुत सारी मुश्रिबते आने वाली हैं, फिर वो team में काम नहीं कर पाएगे, अपने employee से बच्छा भी हिब नहीं कर पाएगे, तो यह सब है कि आपको interpersonal skill तो लाना ही पड़ेगा, इस तरीके से, यह subject finish होता है, मैंने cover करने की कोशिश किया है, पूरे syllabus को, और last में, all the best for exam, नाम लिख दूँ अपना, C.A. Amit Umar चलो जी, smile के साथ, ओके जी, bye-bye, thank you, इतना सब कुछ सुना मुझे, आपने, मिलते हैं किसी नए subject के साथ, नए lectures में, तरता के लिए, bye-bye, take care,